जंगर्ष करने के लिए तयार है कि महीं मुझे इस बात का एसास है कि मेरी प्यारी बहनों को अपनी परिवार पालने के लिए कितना सक्रिफाइस करना पड़ता है राद तीन महनद करती हैं अपने पेट कात कर परिवार पालती है आज रुजमर्रा की चीजों की कीमत सीमा से बाहर होने की वज़ा से उनकी नीम तक हराम हो गई यहीं नहीं उनके उपर जिस तरह की बरबरता और जुल्म आज हो रहे हैं उसे देकर हमारा दिल तूसा रहा है हमारा सिर शर्म से जुग जाता है मैं आप से पूछते हूँ कि अपनी माता बहनों और बच्चियों की इस हला के किलाब हम संगर्श करने के लिए तैयार है कि नहीं आज तो अंधेर नगरी चौपत राज़ा देश महोल है पूरा देश पूरा देश पूछ रहा है सथक आ साथ, सथका भी कास, कहा है, कहा है सथक आ साथ, सथका भी कास अर्थ यावसता इस तरह क्यो तबह होगी रुज़कार कहाँ रहा होगाँ आप ही बताये कि स्फथ बत की जाच पूनी चाहिए यहना ही कि इस का ले थान कोई ऐस्थ वोज अवोल से कोई पेज़ विए गुष नहीं आए नहीं आए वो काला दान किस के पास है किस बात की जाज कोने चाहिए यानहीं कि अदी रात को तुम्दाम से जो अस्टी लागू की थी उसके बाद मोदी सरकार के खजाना क्या खाली क्यों हो गै जाघ western is there नहीं एकरप आए जो लाकों किरोर मोधी सर्कार नहीं कार है आप सब्सक्राइब ही सत्रीक कानी नहीं कि अमागे हमारी नौरातन कामपनियों क्यों बेशी जा रही है और किने बेशी जा रही है दूसरी तरफ जनता का पैसा बैंकों तक से सुरक्षित नहीं है अम आदमी खुट का पैसा ना घर में रख सकता है और ना बैंक से निकल सकता है ये इसको कहते हैं मोदिशा कहते हैं यही है अच्छे दिन आज का महौल ऐसा हो गिया कि जब मर्जी आएं कोई धारा लगा दो कोई धारा हता दो प्रदेश का दर्जा बदल दो जब मर्जी आएं राष्टपती शासन हता दो बिना बहस के कोई भी विजया पारित कर दो ये संविदान विकास दिवास तो मनाने का दिकावा करते हैं और हर रोज हर रोज संविदान की दच्छिया उरा थे हैं अब तो एक नया नागरिता कानून बनाने की उसका भी इन पर काफी समय से सवार थी मोदिशा के इस बात की कोई परवा नहीं है कि ये जो सीएवी कानून अभी लाए हैं वे भारत की आत्मा को तर तर कर देगा जैसे की असाम और नुर्टी स्वरदेशों में हो रहा है भारत भारत की वह आत्मा जिसके लिए हमारे महान राष्ट्र निर्मताओ और बाबा सहाबन बेट करने कथिन संगर्श किया था लेकिन मैं मैं दावे के साथ कह सकती हूं कि हमारे देश हमारे देश का बुनियादि स्वबाव ऐसे बेटबाव वाले कदमों की इजाज़त नहीं देता मैं विश्वास्ति लाती हूं कि जिन से भी अन्याय होगा कांग्रेस उन सभी के साथ कही रहेगी मोधिशा सरकार को ना संसत की चिंता है अब तो सब जानते हैं और रोज भी देखते हैं संसत की चिंता नहीं है ना संविदानिक संसताओं की परवा है उन्हें मोधिशा के सिरफ एकी लक्ष उनका राजनीती की परवा है उनका एकी संकिर्ण जेंदा है लोगों को लरवाओ और असली मुद्दो को छुपाओ तो भाई और बहनों नाइंसाफी सहना सबसे बड़ा अपराद है इसलिए मोधिशा सरकार को अपनी आवाज बुलान करके बताए कि लोगतंत्र की रक्षा के लिए हम कोई भी कुर्बानी देने के तयार है कोई भी कुर्बानी देने के लिए तयार है संविदान की रक्षा के लिए हम हर तरह के संगार्श करने के लिए तयार है जनता के हाकों की रक्षा के लिए कांग्रेस ने सिरफ कांग्रेस ने हमेशा लराई लरी आज भी आज भी कांग्रेस पार्थी पीछे अपने वाले नहीं है हम देश लोक्तंत्र और सम्विदान की रक्षा का अपना कर्ताव्य निबाते रहेंगे तो भायों और बहनों इनी शब्दों के साथ मैं धूर धूर से यहां आने के लिए आप सबी को दिल से आप साबको दिल से धन्यवाद देती हूं धन्यवाद जैहिंट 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 सोनिया गांदी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपके विचार आपका राजनेतिक जीवन आपका संघर्ष हमारे लिए हमेशा प्रेरणा रहा है और आगे भी रहेगा अब आमंत्रित करता हूँ अखिल भारतिया कॉंग्रेस कमेटी से दिल्ली के प्रभारी PC चाको वे आए और सभी का यहां पर आभार व्यक्त करें बादाईशन। इसान फरेणी मुणड्यों प्रहां प्रणि ना राड यहां प्री मुणड़ियस्ण प्रामूख रबादाद आपके प रना ठीव तीव यहां थिरू इसटेमिदेक अनको वीफलों कि आइ प्राट फिर प्रा बड इन्क प्राद्ड, आएस this rally was organized at a short notice I thank all the press Congress Committee leaders for arranging to bring the workers here in Delhi four times of the crowd is outside this ground with our workers who came from all parts of this country I thank you for making this rally a grand success on behalf of all of you I would like to extend a hearty vote of thanks to our beloved leader Sonia Gandhiji Sonia Gandhiji for your inspiring speech for your leadership for your guidance we are inducted to you our hearty thanks to Sonia G Dr. Manmohan Singh Ji for his words of wisdom for his guidance on behalf of everyone assembled here I extend a most hearty vote of thanks to Sri Manmohan Singh our beloved leader Rahul Gandhiji your dynamic leadership your words of wisdom and your guidance is always our guidance I thank Rahul Gandhiji on behalf of everyone who is assembled here on both sides of the dais congress parliamentarians congress ministers congress leaders and on the dais congress working committee members and all the senior leaders on behalf of the organizing committee I want to extend a most hearty vote of thanks I want to thank the media people who came here and covered this program and the organizing committee including deliverance from this committee for last few days they were working day and night for those who made all the arrangements here I thank them from the bottom of my hearts once again colleagues and friends my hearty vote of thanks to you thank you we will thank you thank you Oh For real work you जूट की मतकी भरे चुकी है अब इनसाफ के बारी है खॉल रहा नरनारी है बहुत हुआ अब कतम मिलाज कि अपने गली रो रही नुकरी रो रहा है रो रहा है नहीं रुड्र थुड़ा था है अभाल विकर आसे साथ है वो इस से दीमक चाट रहा युवा घर पर बैठा है बहुत हुआ अब कदम दिला आवाज उठा अब देश बचा आवाज उठा अब देश बचा आवाज उठा अब देश बचा मेहनत रूब झाल झाल